नमस्कार, BYJU'S Exam Prep IAS Hindi में आप सभी का स्वागत है और आज हम 24 सितंबर के प्रमुख समाचारों पर आधारित कुछ प्रश्नों पर चर्चा करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का डेली क्विज। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। और यहाँ पर आपको दो कथन दिए गए हैं और आपसे पूछा जा रहा है उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है। यहाँ पर पहला कथन है, वर्तमान में केवल हिंदू, सिख, जैन और बौद्ध धर्म से संबंधित व्यक्तियों को ही अनुसूचित जाति माना जाता है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है ये। यहां पर आपको ध्यान में रखना है कि जो संविधान अनुसूचित जाति आदेश 1950 है उसके अनुसार हिंदू, बौद्ध और सिख धर्म को मानने वालों के अलावा कोई भी व्यक्ति अनुसूचित जाति नहीं माना जाएगा। तो यहां पर जिन धर्मों का नाम लिखा गया है वो है हिंदू, बौद्ध और सिख धर्म। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहां पर जो पहला कथन है वह गलत हो जाता है, क्योंकि यहां पर जैन धर्म का भी नाम लिखा हुआ है, जबकि हमने अभी-अभी देखा कि इसमें केवल हिंदू, सिख और बौद्ध धर्म से संबंधित व्यक्ति शामिल हैं, उन्हें ही जो है अनुसूचित जाति का दर्जा दिया जा सकता है। यानी कि यहां पर जो पहला कथन है वह गलत हो जाता है। आइए देख लेते हैं दूसरे कथन को। दूसरा कथन है, एक राज्य में अनुसूचित जाति का दर्जा प्राप्त व्यक्ति को दूसरे राज्य में अनुसूचित जाति का माना जाएगा जहां वह रोजगार या शिक्षा के उद्देश्य से प्रवास करता है। तो यहां पर आपको ध्यान में रखना है कि यह कथन भी गलत है। मान लीजिए कोई एक व्यक्ति जिसे कि किसी एक राज्य में शेड्यूल कास्ट यानी कि अनुसूचित जाति का दर्जा दिया गया है, अगर वह काम के सिलसिले में किसी दूसरे राज्य में जाता है जहां पर उस जाति को एससी का दर्जा नहीं दिया गया है, तो यहां पर वह जो व्यक्ति है वह दूसरे राज्य में अनुसूचित जाति का नहीं माना जाएगा। यानी कि एक व्यक्ति अपने गृह राज्य में ही अनुसूचित जाति को मिलने वाले जो लाभ हैं वह ले सकता है। किसी दूसरे राज्य में जहां पर वो काम करने के लिए गया है वहां पर जो है उसे अनुसूचित जाति का जो लाभ है वह नहीं मिल पाएगा, खास करके वैसे राज्य जहां पर उस जाति को अनुसूचित जाति का दर्जा नहीं दिया गया है। तो यहां पर इसके आधार पर देखा जाए तो यहां पर दूसरा कथन भी गलत है और इसीलिए क्वेश्चन नंबर वन का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई भी नहीं, यानी कि दोनों के दोनों कथन गलत हैं, कोई भी सही नहीं है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, इसको आप लोग जरूर रिवाइज करेंगे। इससे जुड़ा हुआ एक न्यूज आज के द हिंदू समाचार पत्र में आया है।
आइए अब क्वेश्चन नंबर टू पर चर्चा कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, स्वतंत्रता पूर्व अवधि के दौरान पारित शारदा अधिनियम निम्नलिखित में से किससे संबंधित था? और यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं। अगर हम शारदा अधिनियम की बात करें तो इसे हम कहते हैं बाल विवाह निरोध अधिनियम 1929। ब्रिटिश सरकार ने समाज सुधारकों और महिला समूहों के दबाव के कारण इसे अधिनियमित किया था। इसे हम लोकप्रिय रूप से क्या बोलते हैं? शारदा अधिनियम, क्योंकि इस अधिनियम में जो बातें लिखी गई हैं उनको जो है हरविलास शारदा के द्वारा ऐड किया गया था इसमें, और उन्हीं के नाम पर यह फेमस हुआ, जिसे हम बोलते हैं शारदा अधिनियम। और इसी अधिनियम में सबसे पहली बार भारत में महिलाओं के लिए जो विवाह की आयु है उसे 12 से 14 वर्ष और पुरुषों के लिए जो विवाह की आयु है वह 14 से 18 वर्ष तक बढ़ा दिया गया था। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टू का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी कि यह जुड़ा हुआ किससे है? बाल विवाह से। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप लोग जरूर ध्यान से देखेंगे। इसी विषय से जुड़ा हुआ एक और क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थ्री है, बाल विवाह निषेध अधिनियम के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? और यहाँ पर आपको दो कथन दिए गए हैं। यहाँ पर पहला कथन है, इस अधिनियम के अनुसार चाइल्ड वह है जिसकी 18 वर्ष की आयु पूरी नहीं हुई है। तो यहाँ पर ये जो अधिनियम है बाल विवाह निषेध अधिनियम, उसमें जो है बालक यानी कि चाइल्ड का क्या परिभाषा है उसको लेकर के यहाँ पर क्वेश्चन बनाया गया है। अगर हम लड़कों की बात करें तो यहाँ पर यह कहा गया है कि वैसे लड़के जिनका उम्र 21 साल से कम है उसे जो है इस अधिनियम के तहत बालक माना गया है। और अगर हम लड़कियों की बात करें तो अगर लड़कियों का उम्र 18 साल से कम है तो यहां पर उसको बालिका माना गया है। यानी कि जो विवाह करने का जो एज है महिलाओं के लिए और पुरुषों के लिए, उससे अगर एज कम है तो यहां पर उन लोगों को चाइल्ड का दर्जा दिया गया है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है ये, और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहां पर पहला कथन गलत हो जाता है। तो यहां पर 18 वर्ष नहीं है, अगर हम मेल की बात करेंगे तो वह 21 वर्ष से कम, और अगर हम फीमेल की बात करेंगे तो वह 18 वर्ष से कम, और ऐसे व्यक्तियों को ही यहां पर चाइल्ड माना गया है। यानी कि यहां पर जो पहला कथन है वह गलत है। आइए देख लेते हैं दूसरे कथन को। दूसरा कथन है, इस अधिनियम के अनुसार सभी परिस्थितियों में सभी बाल विवाह अमान्य है। बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है ये। अगर हम बाल विवाह निषेध अधिनियम की बात करें तो आपको ध्यान में रखना है कि यह जो अधिनियम है वह बाल विवाह पर रोक लगाने के लिए बनाया गया था, लेकिन इस अधिनियम के तहत कुछ परिस्थितियों में बाल विवाह पूरी तरीके से शून्य समझे जाते हैं और कुछ परिस्थितियों में बालक एवं बालिका दोनों में से एक के विकल्प पर बाल विवाह को शून्य माना जाता है। यानी कि अगर मान लीजिए जो बालक और बालिका है दोनों अगर चाहें तो वयस्क होने पर वे अपने बाल विवाह को जारी रख सकते हैं। लेकिन आपको यह भी ध्यान में रखना है, यहां पर इस अधिनियम की जो धारा 12 है वो ये कहती है कि मान लीजिए जो बाल विवाह हुआ है वह जबरदस्ती कराया गया है, यानी कि किसी बच्चे का अपहरण करके, उसका तस्करी करके, बलपूर्वक, छल से, जबरदस्ती या फिर गलत बयानी करके अगर दो बालकों की शादी कराई गई है तो यहां पर सीधे-सीधे उसे शून्य समझा जाएगा। तो यहां पर आपको ध्यान में रखना है कि कुछ कंडीशन यहां पर ऐसे दिए गए हैं जहां पर शुरू से ही बाल विवाह को शून्य माना जाता है। लेकिन जो एक स्टेटमेंट यहां पर लिखा गया है कि अगर बालक बालिका दोनों चाहें तो वयस्क होने पर वे बाल विवाह को जारी रख सकते हैं, यानी कि उसकी वैधता को प्राप्त कर सकते हैं। इसके कारण यहां पर जो दूसरा कथन है वह भी गलत हो जाता है। तो सभी परिस्थितियों में नहीं, यहां पर परिस्थितियों की चर्चा की गई है, वो है अपहरण, तस्करी, बलपूर्वक, छल, जबरदस्ती या फिर गलत बयानी। ऐसे मामलों में जो बाल विवाह है वह पहले से ही शून्य घोषित किया जा सकता है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है ये, इसीलिए यहाँ पर जो दूसरा कथन है वो भी गलत हो जाता है, यानी कि क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई भी नहीं। ये दोनों क्वेश्चन एक न्यूज जुड़े हुए हैं जो कि द हिंदू समाचार पत्र में आया है। इस न्यूज को भी आप लोग जरूर ध्यान से पढ़ेंगे। आइए अब क्वेश्चन नंबर फोर पर चर्चा कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, भारत का पहला हिमस्खलन निगरानी रडार निम्नलिखित में से किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में स्थापित किया गया था? यहां पर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं। यहां पर जो न्यूज आया है उससे आप आसानी से इसका उत्तर ढूंढ सकते हैं। न्यूज है India get its first avalanche monitoring radar in Sikkim, यानी कि इसका उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी सिक्किम। तो याद रखिएगा क्वेश्चन नंबर फोर का उत्तर है ऑप्शन नंबर सी सिक्किम। आइए अब क्वेश्चन नंबर फाइव पर चर्चा कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है, पटचित्र के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? और यहां पर आपको तीन कथन दिए गए हैं। यहां पर पहला कथन है, यह कपड़े के एक टुकड़े पर चित्रित एक चित्र होता है। बिल्कुल सही बात है। अगर हम पटचित्र की बात करें तो यहां पर आप देख सकते हैं इस पिक को जो कि द हिंदू में आया है, और यहां पर जो पेंटर है वह कपड़े पर हिंदू देवी देवताओं का चित्र बना रहा है। तो यहां पर आपको ध्यान में रखना है, कि जो पटचित्र है वह एक कपड़े के टुकड़े पर चित्रित एक चित्र होता है। तो पट का मतलब यहाँ पर कपड़ा होता है और चित्र का मतलब आप सभी जानते हैं फोटो, यानी कि यहाँ पर जो पहला कथन है वह सही है। आइए देख लेते हैं दूसरे कथन को। दूसरा कथन है, कला के इस रूप का बिहार के मंगला गौरी मंदिर और इसकी परंपराओं से गहरा संबंध है। यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है कि जब हम बात करते हैं पटचित्र की तो ये जो कला है वह उड़ीसा और पश्चिम बंगाल में काफी प्रचलित है। यहाँ पर जो फोटो भी है वह जो है कोलकाता में जो दुर्गा पूजा के पंडाल हैं उनका दिया गया है। उसी तरीके से उड़ीसा में भी आपको देखने को मिलेगा कि पटचित्र वहां पर काफी फेमस है। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर दूसरा कथन गलत हो जाता है। आइए देख लेते हैं तीसरे कथन को। तीसरा कथन है, चित्रकारी में प्रयुक्त सामग्री वनस्पति, मिट्टी और खनिज स्रोतों से प्राप्त होती है। तो यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है कि पेंटर के द्वारा पेंटिंग करने के लिए जिस कलर का यहाँ पर इस्तेमाल किया जाता है वह नेचुरल कलर होते हैं, प्रकृति से इनको प्राप्त किया जाता है। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर तीसरा कथन पूरी तरीके से सही है और इसीलिए क्वेश्चन नंबर फाइव का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी। यहाँ पर पहला और तीसरा कथन सही है, दूसरा कथन गलत है। आइए अब एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे चर्चा कर लेते हैं और ये क्वेश्चन 2022 में पूछा गया था। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, भारत के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। और यहाँ पर आपको चार कथन दिए गए हैं और आपसे पूछा जा रहा है उपयुक्त कथनों में से कौन सा सही है। यहाँ पर पहला कथन है, मोनाजाइट दुर्लभ मृदाओं का स्रोत है। तो ये बिल्कुल सही बात है। अगर हम मोनाजाइट की बात करें तो मोनाजाइट दुर्लभ मृदाओं का स्रोत है, यानी कि यहाँ पर जो पहला कथन है वह सही है। यहाँ पर दूसरा कथन है, मोनाजाइट में थोरियम होता है, तो ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है। ये पहले स्टेटमेंट से ही प्रूफ होता है कि यह जो है रेयर अर्थ मेटल जो होते हैं उनका जो है स्रोत होता है, यानी कि यहाँ पर जो दूसरा कथन है वो भी सही है। तीसरा कथन है, भारत की समस्त तटवर्ती बालुकाओं में मोनाजाइट प्राकृतिक रूप से होता है, तो यहाँ पर यह कथन गलत है। आइए देख लेते हैं चौथे कथन को। चौथा कथन है, भारत में केवल सरकारी निकाय ही मोनाजाइट संसाधित या निर्यात कर सकते हैं। तो ये कथन पूरी तरीके से सही है। आप सभी जानते हैं कि मोनाजाइट में थोरियम होता है जो कि एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट है और इसीलिए भारत में केवल सरकारी निकाय ही मोनाजाइट को संसाधित या फिर निर्यात कर सकते हैं। इसके आधार पर अगर देखा जाए तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी। यहां पर पहला, दूसरा और चौथा कथन सही है, तीसरा कथन गलत है। आइए अब आज के तथ्य के ऊपर चर्चा कर लेते हैं और आज का तथ्य है कार्बन डेटिंग। इसको लेकर के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज आया है। अगर हम कार्बन डेटिंग की बात करें तो आप सभी जानते होंगे, स्कूलों में आपने पढ़ा है कि इसकी जो खोज है वह 1946 में अमेरिका के एक वैज्ञानिक बिलियार्ड लिबी के द्वारा किया गया था।
और कार्बन डेटिंग एक ऐसी विधि है जिसका उपयोग करके आप किसी भी पदार्थ की आयु को निर्धारित कर सकते हैं, यानी कि उसका पता लगा सकते हैं। खास करके वैसा पदार्थ जो कभी जीवित था उसका यहाँ पर आसानी से वह कितना पुराना है उसका पता चल जाता है। आप सभी जानते हैं कि कार्बन के कई सारे आइसोटोप्स होते हैं, कार्बन 12, कार्बन 13, कार्बन 14। यहाँ पर कार्बन डेटिंग के लिए जो कार्बन का आइसोटोप्स यूज होता है वो कार्बन 14 होता है, जो कि एक रेडियो एक्टिव आइसोटोप्स है और इसका जो हाफ लाइफ है यानी कि अर्ध आयु है वह लगभग 5730 वर्ष माना जाता है। और यह जो है चूंकि एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट है, इसका मतलब है कि यह अनस्टेबल होगा और इसीलिए आयु का पता लगाने के लिए किसी पदार्थ का जो कि कभी जीवित था इसका उपयोग किया जाता है। ऐसा कोई भी पदार्थ जो कि कभी जीवित रहा हो वह खाने के माध्यम से कार्बन को अवशोषित करता है, लेकिन एक बार मर जाने के बाद फिर क्या होता है, वो कार्बन लेना बंद कर देता है और जो उसके शरीर में कार्बन होता है, खास करके कार्बन 14, वो क्या होता है, धीरे-धीरे डीके होता है। और इसी से हम ये पता लगा लेते हैं कि आखिर वह जो जीव है या फिर जो वस्तु है वह कितना पुराना है। अब सवाल ये उठता है कि क्या पत्थर जो कि निर्जीव है उसका उम्र का पता लगाने के लिए, वह कितना पुराना है इसका पता लगाने के लिए हम कार्बन डेटिंग का उपयोग कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। कर भी सकते हैं, क्योंकि जो पत्थरों में जो जीवाश्म पाए जाते हैं हम उसका कार्बन डेटिंग से जो उम्र है वो कितना पुराना है उसका पता लगा सकते हैं, जिससे हमें वो पत्थर कितना पुराना है ये भी पता चल जाता है। इसके अलावा यह जो न्यूज़ है उसमें दो और मेथड की चर्चा की गई है जो कि खास करके पत्थरों का यानी कि जो निर्जीव वस्तु हैं उनका जो है लाइफ का वो कितने पुराने हैं। इस न्यूज में कुछ दो टेक्निक की चर्चा की गई है जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर यह बताया गया है कि जो निर्जीव वस्तु होते हैं खास करके जो पत्थर वगैरह, वह कितना पुराना है उसका पता करने के लिए हम कुछ और टेक्निक भी यूज कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर दिया गया है पोटेशियम आर्गन डेटिंग और यूरेनियम थोरियम लेड डेटिंग। यहाँ पर यह कहा गया है कि जो पोटेशियम है वह समय के साथ डीके होकर के आर्गन में बदल जाता है, इससे हम उस पत्थर के आयु का पता लगा सकते हैं। उसी तरीके से यूरेनियम और थोरियम भी समय के साथ डीके होकर के लेड में जो है चेंज हो जाते हैं, तो इससे भी जो है हम पता लगा सकते हैं कि आखिर उस पत्थर की आयु कितनी है। तो यहाँ पर कुछ टेक्निक की चर्चा की गई है जिससे जो निर्जीव वस्तु होते हैं उनके आयु का पता लगाया जा सकता है, इसको भी आप लोग जरूर ध्यान से यहाँ पर देखेंगे। तो आशा करता हूं कि आप सभी को आज का ये डेली क्विज पसंद आया होगा। सारे क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, इनको आप लोग जरूर रिवाइज करेंगे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप जरूर इसको लाइक करें और दूसरों को भी चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए प्रेरित करें। तो मिलते हैं डेली क्विज के अगले अंक में, तब तक के लिए नमस्कार और धन्यवाद।